जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। आज सोमवार और राहु काल प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक रहेगा। इस बीच में हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करने से बचना चाहिए। और अब बात करते हैं राशिफल की। मेष राशि वाले क्रोध पर काबू रखें, व्यापार में रुका पैसा मिल सकता है। क्या करें? ओम ह्रीं श्री मुनि सुव्रतनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला अवश्य फेरें। वृषभ राशि वाले नौकरी में सुधार के चांस, खर्चे पर काबू रखें। क्या करें? श्री चंद्रप्रभु चालीसा तीन बार अवश्य पढ़ें। मिथुन राशि वाले अनावश्यक खर्च से बचें, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का छत्तीसवां काव्य नौ बार अवश्य पढ़ें। कर्क राशि वाले बदन दर्द की शिकायत हो सकती है, रिश्तों में तालमेल बैठाएं। क्या करें? श्री aadinath जी का चालीसा अवश्य पढ़ें। सिंह राशि वाले अनजान व्यक्ति से दूरी बनाएं, नए वाहन का आज योग बनता है। क्या करें? काले उड़द यथासंभव दान करें। कन्या राशि वाले नए सामान का योग, लंबी यात्रा से लेकिन बचें। क्या करें? दस मिनट का मौन दो बार अवश्य रखें। तुला राशि वाले खर्चे पर अंकुश लगाना बहुत जरूरी, दिन ठीक है। क्या करें? हल्दी का टीका माथे पर अवश्य लगाएं। वृश्चिक राशि वाले शुभ समाचार मिल सकता है, मन काबू में रखें। क्या करें? ओम ह्रीं श्री कुंथुनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला अवश्य फेरें। धनु राशि वाले खाने में संयम रखें, गर्दन से ऊपर परेशानी हो सकती है। क्या करें? नए मंदिर जी में देव दर्शन अवश्य करें। मकर राशि वाले स्वास्थ्य का ध्यान रखना बहुत जरूरी, जीवन साथी का भी ख्याल रखें। क्या करें? मंदिर जी में पांच बादाम ओम ह्रीं श्री पद्म प्रभु जिनेन्द्राय नमः बोलकर अवश्य चढ़ाएं। कुंभ राशि वाले बच्चों के साथ क्रोध ना करें, प्यार से समझाने का प्रयास करें। क्या करें? परिवार में खीर भोजन के साथ अवश्य लें। मीन राशि वाले समय अच्छा है, नवीन संपत्ति का योग। क्या करें, घर लौटते समय कुछ ना कुछ लेकर अवश्य आए, खाली हाथ घर में प्रवेश ना करें। और बंधुओं, राशिफल के पश्चात अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, घर में अगर बुजुर्गों का कमरा अव्यवस्थित रहता है तो घर में रोग और तनाव बढ़ने लगते हैं। तो ध्यान रखिए, आपके घर के जो भी बड़े बुजुर्ग हैं उनका कमरा हमेशा सुव्यवस्थित रहना चाहिए। अगर घर के बड़े बुजुर्गों का कमरा अव्यवस्थित होगा तो पूरे परिवार में रोग और तनाव बढ़ेगा। इसलिए आज से अपनी आदत बदलें और घर के बुजुर्गों का कमरा सुव्यवस्थित रखें। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है प्रेम सागर जी ने पीतमपुरा दिल्ली से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मेरे पिताजी का स्वास्थ्य ठीक नहीं है, कोई उपाय बताएं। काफ़ी समय से उनका स्वास्थ्य खराब चल रहा है और काफ़ी चिकित्सा हम करा चुके हैं। देखिए प्रेम सागर जी, आपने जो अपने पिताजी की कुंडली मेरे पास भेजी है, इसके अनुसार मैं आपको बताना चाहता हूँ। आप दो उपाय करें। एक तो श्री भक्तामर स्तोत्र का पैंतालीसवां काव्य रोजाना नौ बार पढ़ें, गिलास में पानी ले लें और नौ बार पढ़ने के बाद वो पानी आप पिताजी को पीने के लिए दें। दूसरा, एक अच्छी क्वालिटी का ओपल रतन लेकर वो पिताजी के गले में धारण करा दें लॉकेट के रूप में। अगर आप ये दो उपाय करेंगे तो इससे उनका स्वास्थ्य लाभ होने लगेगा और वह जल्द ही स्वस्थ हो जाएंगे। बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।